Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi triple eight. Guys <clears throat> कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome to my YouTube channel. So guys, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो रिक्वेस्ट करूंगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ये एक वीडियो टाइमलेस वीडियो है, कलेक्टिव वीडियो है, सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है और जितना आपसे रेजोनेट करे उतना ही रखिए because ये एक जनरल रीडिंग भी है। ओके? और ये मैरिड अनमैरिड मेल फीमेल सभी के लिए ये रीडिंग है। आपके लिए जो भी गाइडेंस होगी आपकी स्क्रीन तक जाएगी, आप तक पहुंचेगी। आ, जो भी आपको आंसर्स मिलने होंगे वो आपको मिल जाएंगे। सो, स्टार्ट करते हैं गाइज, आपके पर्सन की एनर्जीज देखने की कोशिश करते हैं, आपको हरिहरा क्या गाइड करना चाहते हैं आपके पर्सन के रिगार्डिंग। फोकस कीजिएगा गाइज अपने पर्सन की एनर्जीज पे। पहली एनर्जी कृष्ण वासुदेव की एनर्जी निकल कर आई है यहाँ पे। भगवान श्री कृष्ण की एनर्जी यहाँ पर पहली निकल कर आई है, स्पेशली उनका मोर पंख। ओके, मुझे लगता है कि आपके पर्सन ने आज के दिन में मोर पंख की शॉपिंग की है क्या, ठीक है, या फिर ये खरीद के कहीं से लेकर आए हैं। मुझे ऐसे एनर्जी फील हो रहा है because जो मोर पंख होता है वो आ, बहुत पॉजिटिविटी देते हैं और कहीं ना कहीं अगर आप उन्हें अपने घर में लगाते हैं स्पेशली दक्षिण दिशा में, तो आपकी लाइफ, आपके घर की सारी नेगेटिविटी को वो दूर करते हैं। मुझे ऐसी एनर्जी फील हो रही है कि आपका पर्सन जो है वो मोरपंख को लेकर आए हैं आज, ठीक है। ये मोरपंख मुझे यहाँ पर नजर आया और यहाँ पर श्री कृष्ण की ब्लेसिंग नजर आई है, ठीक है। मुझे लगता है कि उनकी ब्लेसिंग से ऐसा कर पाए हैं आपके पर्सन। ये भी एक मैसेज है यहाँ पे, क्योंकि ऐसी एनर्जी हो सकती है कि आपका पर्सन बहुत लंबे टाइम से बहुत नेगेटिव हो रहा था आसपास की नेगेटिव एनर्जीज के चक्कर में, और हो सकता है कि घर में बहुत ज़्यादा कलह कलेश इस तरह की एनर्जी बनी हुई हो, ठीक है। लोग बहुत लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, कोई किसी को समझ नहीं रहा है। ये सब जो चीज़ें होती हैं आपके घर में, इसका मतलब है कि आप कहीं ना कहीं नेगेटिव लोगों के नेगेटिविटी के बीच में रह रहे हैं, आपके आसपास नकारात्मक ऊर्जा ज़्यादा है। तो आप अगर इस तरीके की मोर पंख लगा देते हैं साउथ डायरेक्शन में, तो आपकी घर की जो नेगेटिविटी है उनको ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं और पॉजिटिविटी क्रिएट करते हैं। तो ये मुझे यहाँ पहला मैसेज मिला है।
एंड ऑल्सो यहाँ पर आ, मैं एक, एक गाइडेंस भी दे देती हूँ यहाँ पर, जिनको भी जिनको भी मतलब राहु से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है, या काल सर्प दोष है जिनकी कुंडली में, आप आप एक मोर पंख हमेशा अपने वॉलेट में रखें, उसको हमेशा ही साथ में रखें आप, ठीक है। वो श्री कृष्ण की कुंडली में भी था, तो आपने देखा होगा वो अपने हमेशा माथे पर मोर पंख लगाते थे, इसीलिए लगाते थे, ठीक है, उनकी कुंडली में भी था। ओके, सो ये एक गाइडेंस थी मेरी तरफ से। <clears throat> Okay okay. आपके पर्सन आपको बहुत निहारते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी जो पर्सन है ना, ये आपको देखते बहुत है, पता नहीं क्यों ये एनर्जी बहुत ज्यादा निकल कर आती है। ये पर्सन आपको बहुत देखते हैं, ये अपनी लाइफ में कुछ भी कर रहे हो लेकिन इनको ये रह, हमेशा रहता है कि आपको देख देखते रहते हैं कि आपकी जिंदगी में क्या चल रहा है, आपकी जिंदगी में पता करना इस पर्सन को बहुत अच्छा लगता है। स्टॉकिंग की एनर्जी बहुत निकलती है। ये खुद अपनी लाइफ में क्या कर रहे हैं, ये अपनी लाइफ में जो भी चीजें करते हैं, मुझे लगता है काफी चीजें आपको दिखाने के लिए करते हैं। ये चाहते हैं कि आप देखें, आपको फर्क पड़े। इस पर्सन को ना इस चीज से बहुत फर्क पड़ता है कि आपको फर्क पड़ता है या नहीं, ठीक है। ये पता नहीं बहुत ही अलग और इमेच्योर एनर्जी है, बट ये यहाँ पर है। आपके जो पार्टनर है इनको इस चीज से बहुत फर्क पड़ता है कि आपको फर्क पड़ रहा है या नहीं, ठीक है। ये पर्सन आपके अंदर एक जेलसी क्रिएट करने की आ, कोशिश करते हैं। ये चाहते हैं कि आप इनसिक्योर हों, आप जेलसी फील करें, ठीक है, या फिर आप मतलब इस पर्सन को लेकर काफी पॉजिटिव हो या आपको पॉजिटिव देखना चाहते हैं खुद के लिए। पता नहीं किस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है, बहुत ही मेच्योर एनर्जी है। ये वो लोग होते हैं ना जो ईगो ईगो खेलते हैं कनेक्शन में, उनकी एनर्जी है ये। ये पार्टनर कहीं ना कहीं जो भी काम करते हैं ना ये, और जब आप इनकी चीजों को नहीं देख रहे होते ना तो इससे इन्हें बड़ा फर्क पड़ता है। और उसके बाद ये आपको देखना स्टार्ट करते हैं कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपका ध्यान की तरफ क्यों नहीं है। मैं छोटा एग्जाम्पल लेती हूँ। आपका अगर पार्टनर है, उसका कोई पोस्ट है, ठीक है, और वो पोस्ट जानबूझकर लगाया गया है आपको दिखाने के लिए और आपने वो देखा ही नहीं, इस चीज से आपके पर्सन को बहुत फर्क पड़ेगा कि यार मैंने पोस्ट लगाया था, सामने वाले ने देखा नहीं। ये पता नहीं कैसी एनर्जी निकल कर आई है, ये इस तरह से यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। टोटल इमेच्योर एनर्जी है ये, <clears throat> दिखावा है ये, ये आपको दिखाना चाहते हैं। ये ये इंसान चाहता है कि आपको फर्क पड़े, इंसान चाहता है कि आप देखकर जेलस फील हो, या फिर जब आप देख लेते हैं तो इनके दिल को ठंडक पड़ जाती है, ठीक है। ओके, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा भी लग रहा है कि जब ये पर्सन आपको अपने लिए काफी पॉजिटिव देखते हैं तो उनको बहुत मजा आता है। ये किस तरीके के मैसेजेस हैं?
हम्म यहाँ पर ऐसा भी मैसेज मिल रहा है कि आपके पर्सन के कुछ काम आपको दिखाने के लिए होते हैं, ठीक है। आ, अगर आप उन चीज़ों पर आ, जो भी चीज़ें ये दिखा रहे हैं उन पर कोई रिस्पॉन्स ना करे तो इस पर्सन को बहुत फर्क पड़ जाता है। एक जेलसी है यहाँ पर, मतलब मैं बताती हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये पर्सन ने कोई काम किया और उस पर आपने रिएक्ट किया कि तुमने ऐसा क्यों किया, ये किया, ये किया, तो इस पर्सन को मजा आएगा। उसी जगह पर अगर आप साइलेंट ट्रीटमेंट दे दो और आप कुछ भी ना बोलो तो इस पर्सन को फर्क पड़ेगा कि आपको क्यों फर्क नहीं पड़ा। मतलब बेसिकली इस पर्सन का पूरा ये जो रीडिंग का स्टार्टिंग में एक लाइन जो निकली है वही कि तुम्हें आ, मुझे तो सारे वही काम करने जिससे तुम्हें फर्क पड़े। मतलब ये पर्सन को वही काम करने जिससे उन, वो आपको देखे कि आपको फर्क पड़ रहा है, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि जो इंसान प्यार करता है उसको फर्क पड़ता है, ठीक है, और जो इंसान को फर्क नहीं पड़ रहा है इसका मतलब उसके मन में प्यार नहीं है, ऐसा आपके पर्सन का मानना है। जब जब इनको जब जब ये ये देखते हैं कि आपको फर्क पड़ रहा है, इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप इनसे बहुत प्यार करते हैं। ये टोटल इमेच्योर एनर्जी यहाँ निकल कर आई। I don't know इतनी स्टबर्न एनर्जी किसकी है यहाँ पे, किसके पार्टनर की है, लेकिन क्योंकि ये बहुत ही स्टबर्न एनर्जी निकल कर आई है, पता नहीं कोई शायद यहाँ पर है ऐसा जिसे ये सुनने की जरूरत है कि आपका पर्सन आपको जितना इनसिक्योर करता है वो सिर्फ इसीलिए इनसिक्योर करता है क्योंकि उसको बस मजा आता है, क्योंकि वो देखना चाहता है कि आपको फर्क पड़ता है या नहीं, ठीक है। और जब जब आप इसको आ, मतलब इनसिक्योर होते हैं, आपको फर्क पड़ता है, तब तब उसको बड़ा मजा आता है, ठीक है। इस तरह से मैसेज है ये। यहाँ एक और दूसरा और अच्छा मैसेज निकल कर आया है, ठीक है। आपके जो पर्सन हैं और आप, यहाँ पे ऐसे लोग मौजूद हैं जो अपने पर्सन को कुछ देना चाहते हैं, एट the same time उनके जो पर्सन है वो भी उन्हें कुछ देना चाहते हैं। ये बहुत ही हाई वाइब्रेशनल एनर्जी हो सकती है, बट दोनों ही ना एक दूसरे को आ, सोच रहे हैं कि पहले वो दे दे या पहले मैं दे दूं, ठीक है। मतलब आप दोनों ही एक दूसरे को कुछ देना चाहते हो, लेकिन एक पहल करने की जो एनर्जी ना वो आप सोच सोच समझ नहीं पा रहे हो ना आप ना आपका पार्टनर की करे कौन, ठीक है। जैसे लगता है दोनों एक दूसरे को कमिटमेंट देना चाहते हैं, दोनों एक दूसरे से बातचीत करना चाहते हैं, दोनों एक दूसरे को लेकर अच्छी एनर्जी में है। यहाँ पर कोई जेलसी, इनसिक्योरिटी, कोई थर्ड पार्टी ऐसी एनर्जी नहीं है। ये एनर्जी ऐसी है कि अपनी अपनी गलती दोनों इंसान अंदर मान चुके हैं, लेकिन बस प्रॉब्लम ये है कि एक दूसरे के सामने एक्सेप्ट करना है कि वो अपनी, आप अपनी, दोनों अपनी अपनी गलती एक्सेप्ट करके कनेक्शन को ठीक कर रहे हैं। यहाँ पर मतलब ऐसी एनर्जी है कि आप पहल नहीं कर पा रहे ना आपका पार्टनर पहल कर पा रहा है। ये कुछ लोगों के लिए मन में जिनके ये चल रहा है उनके लिए एनर्जी है, जिनको अपने पर्सन पे कोई डाउट नहीं है, कोई ट्रस्ट इशू नहीं है, बल्कि वो सेटल करना चाहते हैं चीजों को, और वो लव की एनर्जी में भी उनके अंदर कोई हेटरेड नहीं है, ठीक है। सो इस तरह की एनर्जी भी कुछ लोगों के लिए निकल कर आ रही है।
आपके पर्सन को लोग ना बच्चों की तरह समझाते हैं। आज के लिए ना कुछ लोगों के पार्टनर की एनर्जी में बचपना ही नजर आया है मुझे शुरुआत में, ठीक है। ऐसे लोग जो इस तरीके की बचपने की एनर्जी में होते हैं, जो ये सोचते हैं कि सामने वाले को फर्क पड़ा तो वो तुम्हें चाहता है, नहीं फर्क पड़ा तो तुम्हें नहीं चाहता है। ऐसे लोग जो होते हैं ना, ये लव को कभी अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं। इसीलिए ऐसे लोगों के साथ जब भी कोई कनेक्शन में जाता है वो इंसान बड़ा परेशान रहता है, ठीक है। जब भी आप मैरिज करें या फिर कहीं भी जाएं, आप किसी ऐसे एस्ट्रोलॉजर को अपनी कुंडली लिखवाएं जो ये आपको बता दे कि आपके पार्टनरशिप के हाउस में कौन से प्लैनेट्स हैं और आपके साथ पार्टनर के क्या लेसन बन रहे हैं। Because इस तरीके की मेच्योर इंसान के साथ अगर आप डील करेंगे ना, तो आप इसे जितना दिखाएंगे ये उतना खुश होगा। मतलब जितनी आप इसे केयर दिखाएंगे, जितना आप इसके लिए, ऐसे लोग ये सारी चीजें देखकर बहुत खुश होते हैं। और ये सारा जो कुछ भी आपको फील करेंगे सब ऊपरी दिखावे की वजह से फील करेंगे, ये आपको अंदर से नहीं समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अंदर से जो व्यक्ति आपको समझ रहा होगा ना, उसको आप दिखाएं या ना दिखाएं, वो फिर भी आप उसे ये भी दिखा दे कि देखो मैं किसी और इंसान के साथ हूँ, फिर भी वो ये चीज़ नहीं मानेगा कि तुम किसी और इंसान के साथ। जो आपको अंदर से समझता होगा ना, वो आपको अंदर से पढ़ लेगा, लेकिन जो आपको बाहर से समझता होगा, आप उसे अंदर की बातें कितना भी समझने समझाने की कोशिश करें, वो अंदर का कुछ नहीं समझेगा, वो आपके एक्शंस को समझेगा सिर्फ। अगर आपने उसको पैम्पर कर दिया तो आप उससे प्यार करते हो, अगर आप उससे गुस्सा होगा या फिर आपने कुछ ऐसा आ, दिखाने की कोशिश की या फिर कुछ चीप हरकत कर दी, तो वो आपको धोखेबाज कहने लग जाएगा। मतलब वो आपको समझेगा नहीं, ठीक है। समझदार व्यक्ति ही समझ सकता है, जितना समझदार होगा वही समझ सकता है। और यहाँ पर इस तरह की भी एनर्जी निकल कर आ रही है, I don't know, but कुछ लोगों के पार्टनर ना ऊपरी दिखावे को प्यार समझते हैं और इसी वजह से ना मतलब जितना वो आपको देखते हैं उनके लिए पॉजिटिव, आप कई बार मुझे लगता है कि ये हो सकता है कि ब्लॉक भी इसीलिए मार देते हो आपको, ये देखने के लिए कि आप इन्हें कितने कॉल्स लगाते हो, मजा आता है। I think ये हो सकता है, ये कि मैच्योर एनर्जी है गाइस, ठीक है। ये रीडिंग में इस तरीके से पहली बार निकल कर आया है, ठीक है। सो हो सकता है कुछ लोगों के पार्टनर इस तरीके के स्टबर्न, ऐसे लोग ना जल्दी बहकावे में भी आते हैं, क्योंकि इनका खुद का दिमाग तो सही चलता नहीं है, तो ये मैनिपुलेटिव लोगों के बीच में अगर जाएंगे तो मैनिपुलेट हो जाएंगे, क्योंकि ये ये बाहरी एक्शंस को जज करता है, ठीक है। तो आप जब भी बाहरी एक्शन आप कुछ ऐसा देंगे जो इस पर्सन की समझ में नहीं आएगा, तो कहीं ना कहीं ये पर्सन जो दूसरे उनको समझा रहे होंगे, भड़का रहे होंगे, उसमें आ जाएंगे ये पर्सन, ठीक है। ये यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है, मतलब जिनको भी ये पता है कि उनका पार्टनर बहुत इमेच्योर है, ठीक है। वो समझदार नहीं, वो अंदर से कुछ नहीं समझता है, उसको हर चीज़ से बाहर से समझ में आती है। ऐसा व्यक्ति सामने वाले से कभी भी इन्फ्लुएंस्ड हो जाता है, कभी भी मैनिपुलेट हो जाता है, और ऐसे व्यक्ति का मन हमेशा भ्रमित और डोलता रहता है, ठीक है। कभी उसे लगेगा ये सारे लोग बहुत अच्छे हैं, फिर उसे लगेगा नहीं ये सारे लोग बहुत अच्छे हैं, ठीक है। और फिर एक भी कमी देख लेगा उनमें तो फिर उन सबसे ही फिर सारे बुरे हो जाएंगे। मतलब सौ अच्छाई करके बैठे होगे तो उसको काउंट नहीं करेगा उसके बाद। ये अगर आपने सौ निन्यानवे अच्छे काम किए होंगे उसके साथ तो वो उसको काउंट नहीं करेगा, अगर एक गलत कर दोगे उसको काउंट करेगा। इस तरह की एनर्जी में किसी का पार्टनर यहाँ पर है जो अच्छाइयों पे कम और एक बुराई पर ज्यादा फोकस करके कहता है कि तुम तुम गलत हो, ठीक है। ये भी यहाँ पर निकल कर आ रहा है। आज के दिन में किसी किसी के पर्सन इस तरह की एनर्जी में हो सकते हैं, क्योंकि इतनी इमेच्योर एनर्जी मेरे उस पर कभी कमी आती है इतनी, मतलब रीडिंग में, क्योंकि काफ़ी जितने लोग हैं मेरे साथ जुड़े हुए लंबे टाइम से वो बहुत तक हद तक हील हो चुके हैं, तो उनके इस तरीके के इश्यूज होने नहीं चाहिए उनके पार्टनर के। पर यहाँ पर जो निकल कर आ रहा है वो हो सकता है कि कुछ लोगों के पर्सन से अगर आप ज़्यादा इनसिक्योर होते हैं, हो सकता है डिवाइन गाइडेंस हो आपके लिए, आप बहुत ज़्यादा इनसिक्योर होते हैं, बहुत तकलीफ में जाते हैं, बहुत पेन में जाते हैं उसकी हरकतें देख के। कभी वो आपको थर्ड पार्टी के साथ दिख रहा है, कभी किसी और से फ्लर्ट करते हुए दिख रहा है। तो कुछ लोगों के पर्सन यहाँ पर जो चीज़ें करते हैं वो जस्ट एक फन में करते हैं, ठीक है, उसका जुड़ाव से कोई लेना देना नहीं है। और उस पर आपकी जो प्रतिक्रिया होती है ना, उसको वो चीज़ देख के इस पर्सन को एक ठंडक मिलती है कि नहीं आप सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के हैं, ठीक है। यहीं पर अगर आप अपने पर्सन को कभी साइलेंट ट्रीटमेंट दे दें और ये दिखा दें कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम तीसरे इंसान के साथ भी जाते हो, तो तो समझ लीजिए कि इस पर्सन के उस पर्सन को ट्रिगर हो जाएगा वो, ठीक है, ये इस पर्सन का ट्रिगर पॉइंट बन जाएगा, ठीक है। ये चीज़ पता नहीं क्यों निकल कर आ रही है यहाँ पे। एक यहाँ पर मैसेज और भी आ रहा है कि जो लोग भी अपने पर्सन के साथ काफी ज्यादा इनसिक्योर होते हैं थर्ड पार्टी में देख, वो देखना नहीं चाहते उसको थर्ड पार्टी में देख, हालांकि देखना कोई भी नहीं चाहता, लेकिन जो काफी ज्यादा इनसिक्योर होते हैं, जो ये देखना चाहते हैं कि उसको कर्मा मिले, उसकी रगड़म पट्टी हो अच्छे से, ठीक है, उसको यूनिवर्स बहुत प्रताड़ित करे, जो इस तरह की एनर्जी में है और जो ये देखना चाहते हैं, उनको आप देखना विपरीत दिखाई देगा, ठीक है, उनको उनकी एनर्जीज के विपरीत चीजें दिखाई देंगी। वो देखना तो ये चाहते हैं पर उन्हें दिखाई ऐसा देगा कि उनका थर्ड पार्ट थर्ड पार्टी से उनका पार्टनर बहुत खुश है, ठीक है। वो इसका कारण ये है कि वो ट्रिगर आपके अंदर है, तो परमात्मा कुछ नहीं आपको और हील करने के लिए वो ट्रिगर पे ट्रिगर दिए जा रहे हैं। और जब तक आप उस ट्रिगर को हील नहीं कर लेते, जब तक आप इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर लेते कि आपको किसी को बुरा और कर्मा में नहीं देखना है, ठीक है। उसने अपने गार्डन में अगर आ, बबूल का पेड़ लगाया है तो उसको आम का फल कभी नहीं मिल सकता, ठीक है। तो उसको कर्मा तो मिलेगा, लेकिन आप जब तक उसको कर्मा में देखना चाहते हो तब नहीं, क्योंकि आपके अंदर वो भी ट्रिगर है, ठीक है। जब आपका ट्रिगर हील हो जाएगा और आपको फर्क पड़ना बंद हो जाएगा, उस दिन देखना उसको कर्मा भी मिलेगा, लेकिन उस दिन आपको खुशी नहीं होगी उसका कर्मा देख के। तो इस तरीके की एनर्जी भी कुछ लोगों के लिए निकल कर आ रही है। तो आपका जो पर्सन है अगर वो इस तरीके से आपको हर तरफ दिखाई देता है मेच्योर तरीके से, तो कहीं ना कहीं वो ट्रिगर आपका है और परमात्मा उसी के थ्रू आपको लगातार ट्रिगर कर रहे हैं ताकि वो इश्यू ही आपका हील हो जाए और आप इस चीज से फर्क पड़ना आपको बंद हो जाए कि उसे ट्रिगर मिलेगा, उसको कर्मा मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर आ, क्योंकि आपकी एक बहुत उत्तेजना वाली एक ख्वाहिश हो सकती है कि नहीं उसे कर्मा मिलना चाहिए, उसको तकलीफ मिलनी चाहिए, आप उसे तकलीफ में देखना चाहते हो, इसीलिए वो आपको तकलीफ में दिखाई दे नहीं रहा है, ठीक है ना, समझ गए आप। तो यहाँ पर इस तरह की भी मैसेजेस आ रहे हैं, क्योंकि एक इमेच्योर एनर्जी है तो आप इस पर्सन से परेशान तो बहुत होंगे। यहाँ सात नंबर निकल कर आ रहा है गाइस, सेवन, ठीक है। कार्ड से देखते हैं और क्या निकलता है आप लोग के लिए। प्लीज गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है। Eight of wands, four of cups, seven of cups, justice, ten of cups, queen of swords. यहाँ पे गाइज अलग अलग वाइब्रेशन की रीडिंग निकल कर आई है, तो अपने अकॉर्डिंग मैसेज लीजिएगा। देखिए यहाँ पर एक तरफ ऐसे लोग हैं मौजूद जिन जो अपनी कनेक्शन में काफी हद तक बैलेंस हो चुके हैं, तो और उनका जो पर्सन है वो उनके तरफ कम्युनिकेशन लेकर आ रहा है और यहाँ पर जस्टिस की एनर्जी दे रहा है। मतलब वो ये कह रहा है कि वो आपके साथ जस्टिस करने के लिए तैयार है, जो भी बैलेंस एनर्जी में है। बैलेंस एनर्जी का मतलब क्या हुआ, आप अपने अपने साथ खुश हो और अपनी लाइफ में आप सेटिस्फाइड हो, ठीक है। वहां पर आपकी तरफ यूनिवर्स का ये एक्शन होने वाला है कि वो आपके पार्टनर को रिटर्न आपकी तरफ भेज दे भेज दे रहे हैं और आप उस चीज को एक्सेप्ट कर पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये नजर आता है। दूसरे वो लोग हैं जिनका पर्सन उनको चाहता तो बहुत था, बट फैमिली की वजह से उसने इग्नोर कर रखा था आपको, ठीक है, वो अपनी फैमिली की वजह से आपको इग्नोर कर रहा था। यहाँ पर मुझे ये एनर्जी नजर आ रही है कि उस इंसान को रास्ता मिल रहा है, और या फिर ऐसा हो सकता है कि उसके फैमिली वाले जो भी हैं उनका मन परिवर्तित हो रहा है आपके प्रति, ठीक है। मैंने आपको ये भी बताया था कि जब आप हील करते हो ना, जब आप परमात्मा को पाने की कोशिश करते हो, तो अगर जिसने परमात्मा को पा लिया उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं पाने के लिए जो शेष बच जाए, ठीक है। जो ईश्वर को चाहे उसको ऐसी कौन सी चीज है जो जो उसे ना चाहेगी, ठीक है। सो यहाँ पर हम ईश्वर की तरफ देखते नहीं हैं, हम ईश्वर से सिर्फ मांग रखते हैं। जो भी ऐसा था जिसने चाहा है कि उसका यूनियन डिवाइन यूनियन हो, मतलब परमात्मा के साथ पहले यूनियन हो, तो यहाँ पर ऐसे लोगों के लाइफ में आने वाली जो चुनौतियां हैं, लोग जो हर्डल्स क्रिएट करते हैं, उनके मन भी परिवर्तित हो जाते हैं। जो आपके अगेंस्ट में खड़े थे वो आपके साथ में आकर खड़े हो जाते हैं। तो यहाँ पर जिनकी फैमिली अगेंस्ट में थी, हीलिंग के बाद परमात्मा आपकी जो भक्ति है उससे प्रसन्न है। I think मुझे ऐसा लगता है कि फैमिली वालों का मन परिवर्तित हो रहा है। तीसरे वो लोग हैं जिनका पार्टनर आज भी कंफ्यूजन में और बाहर की तरफ फोकस है। वहां पर ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने अपने पार्टनर के साथ एक स्ट्रॉन्ग बाउंड्री बना रखी है, ठीक है। आप लोग लव की एनर्जी में हो सकते हैं, लेकिन इस वक्त में आप लव शो करने की एनर्जी में नहीं है, क्योंकि आपको खुद को भी प्रोटेक्ट करना आना चाहिए। अगर आप खुद को प्रोटेक्ट नहीं करना जानते तो दुनिया आपको बेवकूफ बनाने का एक मौका नहीं छोड़ती है। सो, दुनिया की इस बनाई हुई, भगवान की इस बनाई हुई दुनिया में आप लोगों के साथ बहुत अपार प्रेम में रह, रहिए, बट अपने आप को प्रोटेक्ट करना आना चाहिए कि कोई आपको जबरदस्ती इस्तेमाल ना कर पाए। आप जिसके लिए जो करना चाहते हैं अपनी मर्जी से कर रहे हैं, ठीक है। कोई आपको यूज नहीं कर रहा है, कोई आपको इस्तेमाल नहीं कर रहा है, कोई आपका गलत फायदा नहीं उठा रहा है। तो इस तरह की एनर्जी, क्वीन ऑफ शॉर्ट्स बहुत समझदार एनर्जी है। ये बहुत ही ज्यादा लर्निंग के बाद मिली हुई एनर्जी, मैंने पहले कई बार एक चीज बात की है। तो ये इसकी बाउंड्री सेट होती है कि इसको कितनी लिमिट तक किसी को अपनी तरफ आगे बढ़ने देना है, चाहे वो भाषा की मात मतलब भाषा की उसमें हो, रिस्पेक्ट में हो कि कोई आपसे कितना बोल सकता है, कितनी उसकी लैंग्वेज गिर सकती है आपसे बात करते समय, ठीक है। चाहे वो आपको ट्रीटमेंट के ट्रीटमेंट के हिसाब से कि कोई आपको कैसे ट्रीट कर रहा है। तो क्वीन ऑफ शॉर्ट्स को ना आप गलत ट्रीट कर सकते हैं, ना आप इनसे गलत बोल सकते हैं, ना ही आप इन्हें टॉर्चर कर सकते हैं, क्योंकि इन्हें अपने आप को प्रोटेक्ट करना आता है। तो जिनके भी पार्टनर बहुत कंफ्यूजन की वजह से आपको लगातार पेन दिए जा रहे थे, उन्होंने यहाँ बाउंड्री सेट कर रखी है और उन्होंने अपनी कहीं ना कहीं अपने आप को प्रोटेक्ट करना सीख लिया है। ये क्वीन लव की एनर्जी में तो होती है, बट ये लव को एक्सप्रेस तब करती है जब उसे सामने वाला व्यक्ति लव को एक्सप्रेस करने लायक दिखाई देगा। ये यहाँ पर एनर्जी निकल कर आ रही थी। यहाँ पर तीन तरह की एनर्जी, एक वो जो कई बार का कई लंबे टाइम से इनर वर्क कर रहे हैं और एक कम्युनिकेशन की डिमांड कर रहे थे और चाह रहे थे कि एक बार उनके बीच में चीजें क्लैरिफाई हो जाएं, ठीक है, चीजें क्लियर हो जाएं कि क्यों हुआ, कैसे हुआ, उनके पार्टनर के मन में एक्चुअल क्या है, सच बोले वो, ठीक है, क्योंकि सच बोलने से फैसले होते हैं और झूठ बोलने से फासले होते हैं।
ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके लिए फैसला हो जाएगा फिर कि जब आपका पार्टनर सच बोलेगा तो। दूसरी तरफ वो एनर्जी है जिनके भी पार्टनर फैमिली से बड़ा परेशान है कि फैमिली नहीं मान रही, वो तो तैयार है, उनके लिए यहाँ फैमिली का मन परिवर्तन। देखिए हीलिंग आप करते हैं किसी कनेक्शन की तो आपके फैमिली वालों के माइंड चेंज हो जाते हैं, ठीक है। ऐसी बहुत स्ट्रॉन्ग पावर्स हैं, हमको ये मालूम नहीं होता है क्योंकि हमने कभी उस चीज़ पर ध्यान ही नहीं दिया कि क्या क्या इस दुनिया में पॉसिबल है, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जी भी निकल कर आ रही है। मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आपका आंख बंद करके विश्वास अपने ईश्वर पर, इष्ट पर, आराध्य पर बहुत स्ट्रांग है तो आप यकीन मानिए कि अगर आपको कभी ठोकर भी लगेगी ना तो भी आप का मन ये नहीं कह सकता कि ठोकर आ, किसी कोई सजा है मेरे लिए। आपको ऐसा लगेगा कि ये ठोकर मेरे लिए लर्निंग है, मुझे कुछ सीखना है, ठीक है। और आप ये पाएंगे आने वाले समय में कि आपको कभी ऐसा प्रतीत नहीं हुआ अपने जीवन में कि ईश्वर ने आपके साथ कभी कुछ गलत या अन्याय किया है, ठीक है। आराध्य को समझने के लिए, इष्ट को समझने के लिए मौन होना आवश्यक है। उनकी भाषा को पढ़ना जरूरी है क्योंकि वो आपको कुछ भी अपने शब्दों में नहीं समझाते, वो अपने मौन में ही समझाते हैं। इसलिए कहते हैं ना कि मेडिटेशन में हम परमात्मा को सुनते हैं, ठीक है। तो ये चीज नजर आ रही है। ओके, देखते हैं अल्फाबेट्स क्या है। अच्छा, एक सवाल था किसी का कि जागृति का अर्थ क्या है। जागृति का अर्थ होता है अपने आप को जागृत करना, अपनी पावर, सोई हुई पावर्स को जगाना। जागृति का अर्थ ये नहीं होता है ख्वाहिशों का पूरा हो जाना। जागृति का अर्थ होता है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग का अर्थ होता है हर तरह से अवेकन हो जाना और ये जान जाना कि मैं ईश्वर का अंश हूँ और मेरे पास असीम क्षमता है हर चीज को पाने की। यहाँ पर नेक नेक लिखा है, एन ई सी के, मुझे ऐसा लग रहा है नेक है यहाँ पे। मुझे थ्रोट चक्र की एनर्जी आ रही है गाइस, क्योंकि यहाँ पर कम्युनिकेशन का भी मैसेज था, तो जैसे लग रहा है कि बातचीत पूरी तरीके से पॉसिबल है यहाँ पर आने वाले समय में कि बातचीत होगी आपकी इस पर्सन के साथ। आ, आज ही बहुत सारे लोग की बातचीत हो सकती है और आप दोनों के बीच में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि आपका पर्सन जो एक्शन लेता है वो उसका एक्शन कौन से बेसिस पर है और क्यों वो ऐसा करता है, वो आपको सब कुछ क्लियर करेगा। क्योंकि जब आपका थ्रोट चक्र ओपन होता है आप सच बोलते हो, ठीक है। उस वक्त भी अगर आप अगर आप दिमाग चला लो तो अलग बात है, वैसे अक्सर इंसान थ्रोट चक्र ओपन होता है जब तो सही बोलता है, वही बोलता है जो मन में होता है। ऐसे लोग मैनिपुलेटर्स नहीं होते।
Neck, S R D X Y Z. Okay so dear, ये आपकी रीडिंग है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई तो गाइस प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you guys.